एक कण जिसका द्रव्यमान m है एक आदर्श स्प्रिंग से ऊर्ध्वाधर लटक रहा है। स्प्रिंग का बल नियतांक k है। यदि कण को ऊर्ध्वाधर दोलित किया जाए तो इसकी टोटल एनर्जी होगी। आपको क्या बताना कि आपके पास कोई इस प्रकार से एक स्प्रिंग है और इससे कोई m द्रव्यमान का एक पिंड लटका हुआ है। यदि इसको ऊर्ध्वाधर इस प्रकार से दोलन करवाया जाता है तो आपको बताने कि इस पिंड की जो हमारी टोटल एनर्जी होगी, कुल ऊर्जा होगी, वह माध्यम स्थिति पर अधिकतम होती है, माध्यम स्थिति पर न्यूनतम होती है या चरम स्थानों पर अधिकतम होती है या सभी जगह इसकी समान होगी। तो आप बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। दोस्तों ऐसे जो क्वेश्चन होते हैं वो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, लगभग हर शिफ्ट में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अधिकतर बच्चे ऐसे क्वेश्चनों के अंदर कन्फ्यूजन रहते हैं। दोस्तों क्योंकि हमारी जो स्प्रिंग के यानी कि कोई भी जो एस एच एम होती है यानी सरल आवर्त गति होती है, उसके तीन, उसके अंदर तीन प्रकार की एनर्जी होती हैं, पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी और इन दोनों का जो योग होता है वो तुम्हारी होती है टोटल एनर्जी। तो इन तीनों के बारे में आपको अलग-अलग पता होना चाहिए। जो हमारी टोटल एनर्जी होती है दोस्तों वो याद रखना कि हर जगह इसकी यानी समान होती है। टोटल एनर्जी जो कुल ऊर्जा होती है वो पिंड की कहीं पर भी हमारी चेंज नहीं होती है, यानी यह ऊर्जा संरक्षण पर आधारित कार्य करती है। दोस्तों हमारी जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वह चरम स्थानों पर मैक्सिमम होती है और जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो चरम स्थानों पर न्यूनतम होती है। और यहाँ पर यदि अपन आते हैं कि जो हमारी पोटेंशियल एनर्जी का मान हमारा मध्यम स्थान पर कम हो जाता है और काइनेटिक एनर्जी का मान यहाँ पर मैक्सिमम होता है, यानी ये दोनों आपसी में यानी कम अधिक कम अधिक होती रहती हैं, यानी घटती बढ़ती रहती हैं, लेकिन इन दोनों का जो योग होता है वो हर जगह नियत रहता है। तो इस प्रकार से याद रखना जो हमारी स्प्रिंग होगी उसकी जो टोटल एनर्जी होती है दोस्तों वो हर जगह समान होती है। जो चेंज होने वाली जो एनर्जी होती है वो पोटेंशियल एनर्जी एवं काइनेटिक एनर्जी है। तो आपको दोस्तों यदि कन्फ्यूजन नहीं हो इसके कारण मैं आपको यानी फॉर्मूले के माध्यम से इसको समझा दूँ, तीनों को फॉर्मूला आपको नोट करवा देता हूँ, क्योंकि अधिकतर बच्चे इन तीनों के अंदर कन्फ्यूजन होते ही हैं और एग्जाम में यानी कि आखिर में आकर क्वेश्चन को गलत कर ही देते हैं। तो आपके साथ यह घटना ना हो इसलिए आप इन फॉर्मूले को नोट कर लेना। जो आपकी पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है वो हमारी one by two M omega square और के यानी एक्स स्क्वायर होता है। दोस्तों यहाँ पर एक्स क्या है कि हमारा ये जो पिंड है इसकी माध्यम स्थिति है और ये इसका मैक्सिमम आयाम हमारा ए है। तो इस प्रकार से यदि माध्यम स्थिति से इसकी दूरी एक्स है तो यानी कि एक्स दूरी पर इसकी जो पोटेंशियल एनर्जी हमारी ये होती है, तो इसका मान मैक्सिमम कम होगा जब हमारा एक्स का मान मैक्सिमम होगा। तो जहाँ पर यानी दोस्तों चरम स्थान पर हमारा एक्स का मान मैक्सिमम होता है ए, तो इसके कारण याद रखना पोटेंशियल एनर्जी हमारी चरम स्थान पर अधिकतम होती है। जो काइनेटिक एनर्जी होती है उसका जो फॉर्मूला है वो भी आप नोट कर लेना, वो हमारी one by two M omega square और कोष्टक में हमारी होती है ए स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर। तो इसके कारण जो काइनेटिक एनर्जी के अंदर दोस्तों हमारा जो एक्स का मान जहां पर सबसे कम होगा वहां पर हमारी काइनेटिक एनर्जी हमारी अधिक होगी, यानी कि यदि एक्स का मान जीरो होगा तो काइनेटिक का मैक्सिमम मान हमारा कितना हो जाएगा one by two M omega square A square. तो इस प्रकार से याद रखना जहाँ पर एक्स का मान हमारा न्यूनतम होता है जीरो होता है वहाँ पर काइनेटिक एनर्जी का मान हमारा मैक्सिमम होगा। तो इस प्रकार से याद रखना। और जो हमारी टोटल एनर्जी होती है उसका फॉर्मूला भी आप नोट कर लेना, ये हमारा one by two M ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर होता है। यानी यह आयाम पर निर्भर करती है कि आयाम कितना है, बल्कि यानी कि इसकी स्थिति पर निर्भर नहीं करती कि कौन किस स्थिति पर है। तो इस प्रकार से इसके ऐसे क्वेश्चनों में आपको यानी कभी भी कन्फ्यूजन नहीं होता है। इन तीनों को अलग अलग नोट कर लें। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा हमारा हर जगह समान रहेगी इसकी टोटल एनर्जी। किसी असंपीड्य द्रव्य के लिए आयतन मापांक का मान होगा, यानी कि आपको क्या दिया होगा कि कोई आपके पास एक लिक्विड है जो इनकम्प्रेसिबल है, यानी जिसको अपन कंप्रेस नहीं कर सकते हैं, यानी इसको सिकोड़ नहीं सकते हैं और न ही इसको अपन प्रसार कर सकते हैं, वह हमारे लिक्विड के होते हैं इनकम्प्रेसिबल यानी असंपीड्य है। तो इस प्रकार से यानी इसका जो आयतन में जो परिवर्तन होता है वो हमारा शून्य होता है, यानी इसको आयतन को अपन परिवर्तित नहीं कर सकते हैं। तो इसका जो आयतन मापांक होता है यानी जो बल्क मॉडुलस होता है वो आपको बताना कितना होगा, शून्य होगा, इकाई होगा, अनंत होगा, शून्य या एक के बीच होगा। तो सबसे पहले आपको जो बल्क मॉडुलस का जो फॉर्मूला होता है वो आपको पता होना चाहिए, बल्क मॉडुलस को अपन कैसे प्रदर्शित करते हैं और इसका जो फॉर्मूला क्या होता है हमारा प्रतिबल अपॉन में आयतन विकृति होती है, यानी डेल्टा वी अपॉन में वी होता है, या इसको अपन ये भी लिख सकते हैं यानी वी अपॉन में डेल्टा वी. तो मैंने आपको क्या था कि जो हमारे असंपीड्य द्रव्य होते हैं उसका जो आयतन होता है वो हमारा अपरिवर्तित होता है, यानी V two minus V one हमारा क्या होता है इसका जीरो होता है, डेल्टा वी का मान इसका हमारा क्या होता है शून्य। तो इस प्रकार से यदि डेल्टा वी का मान हमारा शून्य होगा, जो हमारा जो बल्क मॉडुलस हो जाएगा तो इसका मान कितना हो जाएगा हमारा अनंत हो जाएगा। तो इस प्रकार से याद रखना जो आपका असंपीड्य द्रव होते हैं इनकम्प्रेसिबल लिक्विड होते हैं उसके लिए जो हमारे बल्क मॉडुलस होता है आयतन मापांक, इसका मान हमारा कितना होता है इन्फिनिटी होता है, अनंत होता है। तो इसका राइट हो जाएगा ये वाला। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। किसी धातु का ऊष्मा चालकता गुणांक निर्भर होता है। दोस्तों आपको बताना कि कोई आपके पास यानी धातु दी हुई है उसका जो ऊष्मा चालकता गुणांक क्या होता है वो आपको बताना किस पर निर्भर करेगा। दोनों यानी इसके जो सिरे हैं इसके यानी तापांतर पर, या जो हमारी पट्टिका है इसका जो क्षेत्रफल होगा इस पर निर्भर करेगा, या जो पट्टिका की जो मोटाई है उस पर निर्भर करेगा, या यह किस यानी पदार्थ की बनी हुई है उस पर निर्भर करता है। तो आपको याद रखना जिस प्रकार से दोस्तों आपके अंदर यानी विद्युत धार होती है, इलेक्ट्रिक करंट होता है, उसके अंदर पढ़ रखा है कि जो हमारा जो प्रतिरोधकता होती है वह केवल यानी जो हमारी धातु होती है उसकी प्रकृति पर निर्भर करती है, यानी पदार्थ पर निर्भर करती है। उसी प्रकार से दोस्तों इसके अंदर जो हमारा ऊष्मा यानी चालकता गुणांक होता है वह होता है के। तो इस प्रकार से याद रखना ऊष्मा चालकता गुणांक होता है वह केवल पदार्थ की यानी जो धातु होती है यानी जो हमारा जो मटेरियल होता है उसी पर निर्भर करता है, इसकी प्रकृति पर निर्भर करता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी वाला। दोस्तों याद रखना है आपके पास यदि कोई हमारी इस प्रकार से यानी चालक के यानी छड़ हो जिसका यानी सिरे का क्षेत्रफल आपको ए दिया हुआ है, इसकी लंबाई आपको एल दी हुई है और दोनों सिरों का जो तापांतर है वो आपको कितना दिया हुआ है डेल्टा थीटा दिया हुआ है, यानी यहाँ पर आपको कितना दिया हुआ है थीटा वन और ये दिया हुआ है थीटा टू, तो इसका जो अंतर है वो आपको कितना है डेल्टा थीटा है। तो जो हमारी जो ऊष्मा की जो प्रवाह की दर होती है यानी इस सिरे से इस सिरे की ओर जो हमारे ऊष्मा का जो प्रवाह होगा इसकी जो दर होती है इसका फॉर्मूला नोट कर लेना, ये हमारा होता है के ए डेल्टा थीटा अपॉन में एल होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारा जो ऊष्मा प्रवाह की दर होती है वो तो हमारे इसके यानी क्षेत्रफल पर, इसकी लंबाई पर एवं जो हमारा जो तापांतर होता है उस पर निर्भर करती है। लेकिन जो यहाँ पर क्या होता है, ये हमारा ऊष्मा चालकता गुणांक होता है, यह केवल धातु की प्रकृति पर निर्भर नहीं करता है, यानी निर्भर करता है, इसका मान इस अन्य यानी मानों पर निर्भर नहीं करता है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यदि A vector cross B vector is equal to C है तो निम्न में से कौन सा कथन गलत होगा। इस क्वेश्चन में आपको क्या बताना कि आपके पास यानी कोई दो सदिश है, हमारा ये ए है और ये बी है, यानी ए और बी। तो यदि इन दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई किया जाता है तो हमें यानी नया सदिश सी प्राप्त होता है। तो आपको बताना कि कौन सा गलत कथन हमारा गलत है। दोस्तों यदि आपको एक कंसेप्ट आपका पढ़ा हुआ है तो ये क्वेश्चन आपका कभी भी गलत नहीं होगा। आपको याद रखना कभी भी दो सदिशों का क्रॉस मल्टीप्लाई किया जाता है यानी हमारा जो सदिश गुणन किया जाता है तो उसका जो नया सदिश हमें प्राप्त होता है वो हमेशा इन दोनों के परपेंडिकुलर होता है, लंबवत होता है। यानी यदि हमारा एक्स के अनुदिश है, बी हमारा वाई एक्स के अनुदिश है, तो जो हमारा नया सदिश प्राप्त होगा ए क्रॉस बी वो हमें जेड एक्स के अनुदिश प्राप्त होगा, यानी हमेशा इन दोनों के लंबवत प्राप्त होता है। अब यदि आपको पता है तो इसको अपन आसानी से कर सकते हैं। ए वाले ऑप्शन में आपको क्या दिया कि जो हमारा सी है वो ए के यानी लंबवत है, तो दोस्तों बिल्कुल सही है। जो हमारा नया लंब यानी सदिश में सी प्राप्त होता है वो इन दोनों के ही परपेंडिकुलर होता है, तो ए के हमारा परपेंडिकुलर होगा, तो ये हमारा बिल्कुल सही है। बी वाले ऑप्शन में क्या दिया हो कि जो सी है वो हमारा बी के परपेंडिकुलर, ये भी हमारा बिल्कुल सही है, यानी ये हमारा बी के भी परपेंडिकुलर होगा। और सी वाले ऑप्शन में क्या दिया हुआ कि इन दोनों का जो योग है यानी रिजल्टेंट होगा वो है हमारा सी के परपेंडिकुलर होगा, दोस्तों वो भी सही है। यानी कभी भी दो सदिशों को यदि अपन जोड़ते हैं उसका या घटाते हैं तो जो हमारा रिजल्टेंट जो हमारे वेक्टर प्राप्त होता है यानी जो हमारा परिणामी सदिश होता है वो याद रखना हमारा उसी तल के अंदर होता है। यानी ये हमारा बी है, ए है और ये हमारा बी है, तो इन दोनों का योग अपन निकालेंगे तो हमारा जो एक्स वाई तल होगा उसी के अंदर प्राप्त होगा। तो इस प्रकार से एक्स वाई तल और जो हमारा वाई एक्स होता है वह भी एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, तो ये वाला ऑप्शन भी आपका गलत यानी बिल्कुल सही होगा। तो असत्य हमारा कथन हो जाएगा, हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी वाला। क्योंकि दोस्तों आपको क्या दिया कि जो सी है वो ए क्रॉस बी के यानी परपेंडिकुलर है तो हमारा हो ही नहीं सकता, यानी ए क्रॉस बी को अपन करेंगे वो हमारा यानी जेड एक्स के अनुदिश प्राप्त होगा, और जो हमारा सी है वही हमारा ए क्रॉस बी के है, तो ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर नहीं होंगे, तो हमारा जो डी वाला कथन हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, असत्य हो जाएगा। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो भी हमारा यही होगा कि जो सी होगा वो ए और क्रो यानी क्रॉस बी के परपेंडिकुलर नहीं होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जब A dot B is equal to minus A mod B mod है तब ए व बी एक दूसरे के लंबवत होंगे, एक ही दिशा में कार्यरत होंगे, विपरीत दिशा में कार्यरत होंगे, या ए और जो बी हैं वो किसी भी दिशा में हो सकते हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको क्या दिया हो कि यदि अपन ए और बी का डॉट मल्टीप्लाई करते हैं, अदिश गुणन करते हैं, तो हमारे इन दोनों का जो मैग्नीट्यूड का मल्टीप्लाई होता है उसके नेगेटिव के बराबर प्राप्त होता है, यानी माइनस ए मोड और बी मोड के प्राप्त बराबर प्राप्त होता है। तो आपको बताना कि जो ए और बी होंगे वो उसके डायरेक्शन किस प्रकार से होंगे, एक दूसरे के विपरीत होंगे या सेम डायरेक्शन में होंगे या अपोजिट डायरेक्शन में होंगे। तो इस यानी क्वेश्चन को करने से पहले आपको यानी कि ये फॉर्मूला यानी याद करना बहुत ज़रूरी है।
यदि अपन किसी भी दो सदिशों का डॉट मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका जो फॉर्मूला होता है दोस्तों हमारा कितना होता है, वो ए का मोड बी का मोड और यहाँ पर हमारा कितना होता है कोस थीटा यानी ए बी कोस थीटा होता है। और यहाँ पर यदि अपन इन दोनों की तुलना करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर हमारा ये वाला मान दिया हुआ है, जो कोस थीटा की जगह में क्या दिया हुआ है, यहाँ पर माइनस एक दिया हुआ है। तो इस प्रकार से अपन क्या करते हैं कि दोस्तों यानी यहाँ पर जो हमारा कोस थीटा का मान वो आपको कितना माइनस एक होता है। और हम जाते हैं कोस के अंदर जो इसका जो माइनस एक मान होता है वो हमारा 180 डिग्री पर है। तो इसका मतलब क्या होगा, जो हमारे ए होंगे और जो बी होंगे वो यानी कि इन दोनों के मध्य का जो एंगल होगा वो आपको कितना होगा, 100 डिग्री होगा। तो इसका मतलब क्या है कि दोनों है वो अपोजिट डायरेक्शन में है, एक दूसरे के विपरीत डायरेक्शन में है। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा वो आपका कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाला होगा। यानी the A dot B is equal to minus A mod B mod है। तो हमारा जो ए तथा बी होंगे वो एक दूसरे के विपरीत कार्यरत होंगे। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। जो आपका जो अगला क्वेश्चन है, एफ आवर्ती के लिए एसी परिपथ में किसी यंत्र के सिरों के मध्य का विभवांतर वी तथा आई क्रमशः V is equal to five cos omega t volt तथा I is equal to two sine omega t ampere हैं। और यहाँ पर ओमेगा आपको टू पाई एफ के इक्वल दिया हुआ, तो आपको बताना कि शक्ति में अपव्यय कितना होगा। यानी दोस्तों आपको क्या दिया हुआ कि हमारा जो एक ऐसी परिपथ है एफ आवर्ती का, उसके जो विभवांतर है वो हमारा ये है और धारा ये है। तो आपको बताना कि इसके अंदर जो हमारा शक्ति अपव्यय यानी जो शक्ति का जो क्षय होगा वो आपको कितना होगा। तो दोस्तों यहाँ पर ऐसे क्वेश्चनों को आप यानी आंख की क्वेश्चन छोड़कर मत चले जाना, क्योंकि दोस्तों ऐसे आपकी जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो न्यूमेरिकल होते हैं, लेकिन इसके अंदर बिल्कुल भी यानी ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं होती है, इनके अंदर केवल कंसेप्ट लागू होते हैं। यदि आपको कंसेप्ट यानी पते हैं, थ्योरी वाले क्वेश्चन आ रहे हैं तो आप इन क्वेश्चनों को भी आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्या दिया कि वोल्टेज के अंदर दोस्तों आपको कोस दिया हुआ है और एम्पियर के अंदर आपको साइन ओमेगा टी दिया हुआ है। वैसे तो यहाँ पर अपन इसका फेज देखते हैं यानी ओमेगा टी ओमेगा टी यहाँ पे कोई भी फेज डिफरेंस नहीं है, लेकिन यदि अपन कोस को साइन में चेंज करेंगे तो दोस्तों इनका जो फेज डिफरेंस हमें प्राप्त होता है वो हमारे पाई बाय टू प्राप्त होता है। याद रखना जब भी आपका यानी कोस दिया हुआ हो, जो साइन दिया हुआ हो, तो कोस एवं साइन के अंदर जो हमारा कलांतर होता है, जो फेज डिफरेंस होता है, हमेशा याद रखना नोट कर लेना पाई बाय टू होता है। और जो हमारा शक्ति का जो फॉर्मूला होता है पी, उसका फॉर्मूला भी आपको पता होगा, ये हमारा वी आई कोस फाई होता है। कोस फाई यानी फाई हमारा क्या होता है, यहाँ पर कलांतर होता है। तो इस यानी क्वेश्चन के अपन देखते हैं कि जो वी और जो आई है इन दोनों के अंदर जो फेज डिफरेंस है कलांतर वो आपका कितना है, पाई बाई टू है। तो इस फॉर्मूले के अंदर यदि अपन पाई बाई टू रखेंगे तो अपन जानते हैं कोस पाई बाई टू का मान आपका कितना होता है, जीरो होता है। तो इस प्रकार से दोस्तों इसके अंदर जो हमारा शक्ति का जो अपव्यय होगा आपका कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वाला। दोस्तों ये क्वेश्चन है, आपको ऐसे क्वेश्चनों को स्किप नहीं करना, क्योंकि ऐसे ही जो क्वेश्चन है यदि आप ऐसे क्वेश्चनों को करने लग जाते हैं तो आप आसानी से यानी लगभग 20 प्लस का स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि थ्योरेटिकल क्वेश्चन तो हर कोई कर सकता है। आपको ऐसे ही क्वेश्चनों में आपकी जो पकड़ है वो आपको मजबूत करनी है। तो आपको अपन मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही अच्छे अच्छे क्वेश्चनों के साथ। तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।